सो हे गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। तो गाइस एक और न्यू वीडियो लेकर आ चुका हूँ। और गाइस आज की जो न्यू वीडियो है इसके अंदर यार हमें जो ना अरेना मोड के अंदर जो ना एक प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। सो गाइस हम लोग जो ना tpp तो खेल पा रहे हैं बट fpp नहीं खेल पा रहे हैं। और इरेंगल की बात करें तो भाई इरेंगल के अंदर जो ना आराम से हम लोग जो है ना fpp खेल सकते हैं और tpp भाई वहाँ पर जो है ना आप लोग को एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो वहाँ पर एक बटन होता है यानी कि एक ऑप्शन होता है, तो आप लोग जो है ना उस पर क्लिक करते होगे तो आप लोग को जो है ना fpp tpp एकदम जो है ना आपको वहीं पर ही मैच के अंदर ही हो जाता है। बट यहाँ से हमें एक प्रॉब्लम देखने को मिली है कि हम लोग जो है ना tpp तो खेल पा रहे हैं अपना जो है ना अरेना ट्रेनिंग वगैरह जो भी हमारे टीडीएम हो गए। तो गाइस अगर हमें जो है ना टीडीएम के अंदर fpp मोड प्ले करना है तो हम लोग कैसे प्ले कर सकते हैं वही मैं आप लोगों को बताऊंगा। इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर से देखना। और गाइस चैनल पर नहीं हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना। किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो नीचे जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ, कोई भी प्रॉब्लम देखने को मिली अपनी bgmi के अंदर तो जल्दी से मुझे कमेंट करके जरूर से बताना। तो गाइस देख सकते हो यहाँ से मैं लॉबी पर आ चुका हूँ। और गाइस लॉबी पर आने से पहले यार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस आप लोग को भी सिंपल में लॉबी पर आ जाना है। और गाइस लॉबी पर आने के बाद यहाँ पर से आप लोग को बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। बट आप लोग जो है ना सिंपल में अपने जो है ना जो भी आप लोग नहीं खेल पा रहे हो, जैसे अरेना के अंदर आप लोग जो है ना अपने tpp तो खेल पा रहे हो बट fpp नहीं खेल पा रहे हो, तो सिंपल में आप लोग जो है ना सबसे पहले मैप वाला ऑप्शन पे क्लिक करना। जैसे कि देख सकते हो ये स्टार्ट के ऊपर आप लोग को जो भी मैप देखने को मिल जाता है, सिंपल में आप लोग जो है ना इस पर क्लिक करना है। आप जैसे ही देख सकते हो इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर से आप लोग को बहुत सारी चीज़ देखने को मिल जाती है। सिंपल में आप लोगों को जो है ना ये अनरैंक्ड वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को जो है ना अपने अरेना पर चले जाना है। और गाइस जो भी आप लोग जो है ना मैच खेलते हो, जैसे अरेना के अंदर जो भी आप लोगों को जो है ना सिलेक्ट करना है, आप लोग जो है ना सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर से अगर मुझे कोई सा एक मैप सिलेक्ट करना है तो मैं कौन सा मैप सिलेक्ट करूँगा, तो भाई देखते हैं यहाँ से मुझे कौन सा मैप चाहिए। तो यहाँ से मैं जो है ना एक टीम डेथ मैच या फिर अरेना ट्रेनिंग, दोनों में से एक, चलो ठीक है भाई अरेना ट्रेनिंग मैंने जो है ना चूज़ कर लिया। सो गाइस आप लोग जो है ना कोई से भी ले सकते हो, जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर जो है ना आप लोगों को सिंपल में दोबारा से क्लिक करना है। और यहाँ पर आप लोगों को सबसे मेन चीज़ करनी है, अगर आप लोग fpp नहीं खेल पा रहे हो तो गाइस देख सकते हो यहाँ से जो है ना मैंने अपना मैप वगैरह सेलेक्ट कर लिए थे। अब यहाँ पर से आप लोगों को सिंपल में क्या करना है, ये जो ऑटो मैचिंग tpp आप लोगों को देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर आप लोगों को जो है ना सिंपल में ये जो देखने को मिला ना, यहीं पर ही आप लोगों को जो है ना fpp की सेटिंग करनी है। अब आप लोग जो है ना नहीं खेल पा रहे हो अपना जो है ना fpp नहीं खेल पा रहे हो, तो सिंपल में जो ऑटो मैचिंग tpp देखने को मिला है इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पर से आप लोग जो है ना थर्ड चीज़ देखने को मिल जाती है पर्सपेक्टिव, तो इसको जो है ना आप लोगों को जो है ना सिंपल में यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, एक tpp और fpp। तो गाइस इन दोनों के अंदर आप लोगों को सिंपल में क्या करना है, अब आप लोग जो है ना ऊपर की तरफ देख पा रहे होगे प्लेयर्स देखने को मिल जाता है ऑटो मैचिंग, तो इसे जो है ना आप लोग देख सकते हो, इसके अंदर आप लोग को कुछ भी नहीं करना है। सिंपल में जो थर्ड वाला ऑप्शन है ना इसे आप लोग को सिलेक्ट कर लेना। गाइस यहाँ पर से आप लोग जो है ना सिंपल में जो थर्ड वाला ऑप्शन है इसी के अंदर आप लोगों को करना है। यहाँ पर से जैसे कि देख सकते हो मुझे खेलना है fpp, तो मैं मैं fpp को सिलेक्ट करूंगा और यहाँ पर से जो एरो वाला ऑप्शन जो ऊपर की तरफ देखने को मिला है इसी पे क्लिक कर दूंगा। तो गाइस देख सकते हो मैंने fpp सिलेक्ट कर लिया और एरो पर ही क्लिक कर दिया तो ये हट गया। और यहाँ से आप लोगों को सिंपल में क्या करना है, जो कट वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप लोग क्लिक करोगे ना तो ये आपका जो है ना स्विच हो जाएगा फॉरन, जो भी आप लोगों को खेलना होगा, जैसे स्विच टू fpp जैसा कि देख सकते हो लिखा हुआ आ गया। और यहाँ पर देख सकते हो मैप के ऊपर भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है fpp देख सकते हो, और इसके बराबर में वेयर हाउस। तो ये मतलब मेरा जो अरेना ट्रेनिंग का जो मैच है ये जो है ना मतलब जो मेरा मैप है इसके अंदर जो है ना fpp जो है ना सिलेक्ट हो चुका है। तो यहाँ से अगर मैं अगर स्टार्ट करता हूँ अपना मैच तो गाइस देख सकते हो मैच मैंने यहाँ से स्टार्ट कर लिया और मैच स्टार्ट होने के बाद हमें कुछ ऐसी चीज़ देखने को मिल जाती है कि हम लोग जो है ना आराम से प्ले कर पा रहे हैं। तो गाइस अगर आप लोग को भी खेलना है fpp तो भाई ऐसे करके आप लोग जो है ना प्ले कर सकते हो। जैसे कि देख सकते हो मैं भी बहुत आसानी से प्ले कर पा रहा हूँ। सो गाइस अगर आप लोग को जो है ना कोई प्रॉब्लम देखने को मिली तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताना, और कोई वीडियो चाहिए तो भाई नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताना। जैसे ही देख सकते हो भाई मैं भी fpp खेल पा रहा हूँ, बट आप लोग मुझे ये कमेंट करके ज़रूर से बताना कि आप लोग पहले fpp खेल पा रहे थे, नहीं खेल पा रहे थे, क्या प्रॉब्लम देखने को मिल रही थी, नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताना। किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो भाई कमेंट करके जल्दी से बताओ। और गाइस अगर ये वीडियो पसंद आई तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना और गाइस इंस्टाग्राम पे ही फॉलो कर लेना। और किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो भाई कमेंट करके जरूर से बताना। तो मिलता अगली नई वीडियो में, गुड बाय।